नमस्कार दोस्तों, Yoga Mantra पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसी क्रिया की बात करने जा रहे हैं जो कि आपको पूरा स्वस्थ बनाती है, यानी कि सर से लेके पैर तक पूरे अंग को स्वस्थ रखती है। आपके स्किन के, आपको हेयर और आपकी आईज, आपके इंटरनल सारे अंग, आपका ब्रेन सब एक्टिव रहता है, एनर्जेटिक रहता है। आप कितनी भी उम्र आपकी क्यों ना हो जाए, आपके liver, kidney, brain, heart, pancreas, ये सब एक्टिव रहेंगे, एकदम एक जवान इंसान की तरह, एक स्वस्थ इंसान की तरह आपके बुढ़ापे तक ये एक्टिव रहेंगे। जब लोगों की उम्र होने लगती है तो धीरे-धीरे उनके ये सारे अंग जो हैं उनकी कार्य क्षमता जो है कम होने लगती है, यानी कि जैसे कि ब्रेन, हमारा ब्रेन भी कम चलने लगता है। जो एक बच्चे से लेके जवान इंसान तक का जो ब्रेन चलता है, तो जैसे जैसे उम्र होती है तो ब्रेन की क्षमता भी कम होने लगती है, बहुत सारी याददाश्त भी कमज़ोर हो जाती है, धीरे धीरे याददाश्त में भी कमी होने लगती है। तो ये हमारा ब्रेन जो है धीरे धीरे कमज़ोर होने लगता है। हमारा इस तरह से लीवर, पहले जो जब हम जो जवानी में जो जैसे रहते थे लोग, कुछ भी खाते पीते थे सब पच जाता था, लेकिन जैसे जैसे उम्र होती है वैसे वैसे उन लोगों का खाना जो अगर उन्होंने थोड़ा सा हैवी खाना ले लिया तो उसको पचने में दिक्कत होती है, पेट में बहुत सारी समस्याएं होने लगती हैं, गैस वगैरह बनने लगती है। तो उसी तरह से सारे अंग, यानी कि हमारा हार्ट भी, लीवर भी और किडनी भी, पेनक्रियास भी। पेनक्रियास ज़्यादा जब कम एक्टिव रहती है तो शुगर की समस्या होने लगती है। तो इसी तरह से हमारे ये सारे अंग जो हैं धीरे धीरे कमज़ोर होने लगते हैं। लेकिन ये एक क्रिया ऐसी है कि जब इसे आप करेंगे तो एक स्वस्थ इंसान की तरह, आपकी एक जवान इंसान की तरह आपके बुढ़ापे तक ही अंग बिल्कुल उसी तरह से रहेंगे। ये क्रिया हमें करनी कैसे है, चलिए हम ये देखते हैं। तो इसके पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, नेक्स्ट वीडियो भी आप तक पहुंच सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा और अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा। ये तो चलिए अब हम देर ना करते हुए देखते हैं कि वो क्रिया कौन सी है। उसके लिए हमें क्या करना होगा कि सुबह उठते ही हमें बिस्तर पर बैठे-बैठे ही हमें ये क्रिया कर लेनी है। अपने दोनों हथेलियों को इस तरह से रगड़ना है। ये क्रिया कोई बहुत कठिन नहीं है, सब लोग आसानी से कर सकते हैं, कितने भी बुजुर्ग हो गए हैं, बच्चे हैं, सभी इसको कर सकते हैं। आप अपनी हथेलियों को इतनी देर रगड़ें कि हथेलियां आपकी गर्म हो जाएं। पाँच मिनट तक भी रगड़ सकते हैं, क्योंकि जो हमारा शरीर है उसकी पूरे अंगों की जो नसें हैं वो हमारी हथेलियों में आके जुड़ती हैं। तो इसलिए जब हम इस तरह से घर्षण करते हैं हाथों में तो ये हमारे पूरे शरीर की नस नाड़ियाँ जो है एक्टिव हो जाती हैं विद ब्रेन के साथ में। हमारा ब्रेन भी एक्टिव रहता है क्योंकि ब्रेन की भी जो नर्व्स हैं और पूरे अंगों की जो नर्व्स हैं वो आके हमारे हथेलियों से जुड़ती हैं। इसीलिए हथेलियों के पॉइंट भी दबाए जाते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा कि आपको किडनी की प्रॉब्लम है तो हाथ में आप यहाँ पर पॉइंट दबा ले, सर में दर्द है तो यहाँ पे। तो इसीलिए ना, क्योंकि हमारी पूरी नसें जो हमारी हथेलियों में ही आके जुड़ी हैं। तो जब हम इसमें ऐसे ऐसे घर्षण करते हैं तेज़ी से तो वो नसें सारी जो हैं हमारी एक्टिव हो जाती हैं, एनर्जेटिक हो जाती हैं। जब इनमें गर्माहट आ जाए, आपको धीरे धीरे नहीं रगड़ना है, इनको रगड़ना तेज़ी से है, पूरा घर्षण करना है, एकदम आपकी हथेलियों से गर्माहट निकलने लगे। फिर इसके बाद आपको ये इस तरह से जो ये उंगलियों के सिरे होते हैं, इस तरह से उंगलियों के जो सिरे होते हैं, इन्हें हमें प्रेस करना है, इस तरह से दबाना है, सारी उंगलियों को इस तरह से दबाना है, अंगूठे को भी, दोनों हाथ की उंगलियों को हमें दबाना है। पहले हमें सारे सिरे ऐसे करके दबा लेना है। अभी ये हम बता रहे हैं आपको, इसलिए थोड़ा सा करके बता रहे हैं, आप इस पे थोड़ा सा टाइम दे के इस तरह से दबाएं। फिर आप ये पूरी उंगलियों को ऐसे ऐसे दबा दें, ऐसे इस तरह करके। और इसके साथ में आपको ब्रीदिंग करती जानी है, गहरी ब्रीदिंग कर लेते हैं, यानी कि गहरी सांस लेते रहें और छोड़ते रहें। इस तरह से गहरी सांस भरी, गहरी सांस छोड़िए, फिर गहरी सांस भरें, फिर गहरी सांस छोड़ें। इस तरह से आप इसको कर लें। आप पूरे हाथों की उंगलियों को इस तरह से दबा लें तो ये आपकी पूरी जो नस है इनको एक्टिव कर देगा। और उसके बाद में आपको क्या करना होगा, डीप ब्रीदिंग भी कर लेनी होगी। डीप ब्रीदिंग, ये तो आपने ये क्रिया करने के साथ में आप ब्रीदिंग कर ली आपने, और फिर इसके बाद में हमें डीप ब्रीदिंग करनी लगेगी। लेकिन डीप ब्रीदिंग वो नहीं जो कि हम नॉर्मल सारा दिन करते रहते हैं, हमें यौगिक श्वसन करना होगा, यौगिक ब्रीदिंग करनी होगी। वो हमें कैसे करनी है, उसके लिए आपको सीधे बैठ जाना। आप बिस्तर पे ही सीधे बैठे रहें। यदि आप मतलब ऐसे पलथी मार के नहीं बैठ सकते हैं तो आप कुर्सी चेयर पे बैठ के भी या बिस्तर पे आप जिस तरह भी बैठ के करें, लेकिन आपको अपनी गर्दन सीधी रखनी होगी, आपको रीढ़ की हड्डी अपनी सीधी रखनी होगी, तब आप इसको करें। तो पहले हमें श्वास को गहरा अंदर भरना है, श्वास को हमें इस तरह गहरा अंदर भरना है कि पहले हमें श्वास भरते हुए अपने पेट को फुला लेना है, फिर हमें चेस्ट को फुलाना है और फिर हमें यहाँ पे जो हमारी कॉलर बोन होती है यहाँ तक हमें अपनी श्वास को भर लेना है। फिर इसके बाद हमें धीरे धीरे श्वास को बाहर निकालना है। तो जैसे कि हमने पाँच काउंट करते तक श्वास को अंदर भरा, तो हमें टेन काउंट करते तक धीरे धीरे श्वास को बाहर निकालना है। जैसे कि पहले हमें अपना ये वाला एरिया खाली करना है, फिर चेस्ट वाला एरिया खाली करना है, फिर पेट वाला एरिया करना है। पेट का एरिया ऐसे खाली करना है, पेट को अंदर दबाते जाएं जैसे कि आप पीठ से अपने पेट को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह से हम पूरी श्वास जो है बाहर छोड़ देंगे, हमारा पेट खाली हो जाएगा। फिर हम श्वास धीरे धीरे अंदर भरेंगे और फिर श्वास को हम बाहर छोड़ेंगे। यही क्रिया आप करते रहें। कम से कम आप 10 मिनट तक सुबह डेली इसको कर लेते हैं। यदि आप ये क्रिया खुली हवा में निकल के बाहर कर निकल के करते हैं तो और भी ज़्यादा फायदा करेगी। लेकिन बिस्तर पे बैठे बैठे भी कर लेते हैं, जो लोग बुजुर्ग हैं या कुछ भी बिस्तर पे बैठे बैठे ही कर सकते हैं। ठंड का मौसम है तो भी आप बिस्तर पे बैठे बैठे ही कर लेंगे तो भी इसके बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। तो चलिए अब हम करते हैं। देखिए श्वास को अंदर भरा, देखिए पाँच काउंट करते तक श्वास को अंदर भरेंगे। पहले पेट में भरेंगे, फिर चेस्ट में, फिर गर्दन में। अब श्वास को बाहर छोड़ना है। पेट बिल्कुल खाली कर दिया। इसी तरह से आप चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। आप भी यदि साथ में करेंगे तो आपको अभ्यास इसका जल्दी हो जाएगा। एक्सहेल। इस तरह से आप डेली 10 मिनट करते हैं और ये हाथों की घर्षण क्रिया कर लेते हैं तो देखेंगे कि आपको इसमें कितने ज़्यादा फायदे मिलते हैं।
और आप वीडियो से चले नहीं जाइए, क्योंकि एक ख़ास टिप्स आपको बताने वाले हैं कि आप रोज़ाना जो है पानी खूब पिएं। पानी तो आप सभी जानते हैं, जितना ज़्यादा आप पिएंगे उतने ज़्यादा टॉक्सिन आपके शरीर से बाहर निकलेंगे। तो आप पानी खूब पिएं और अपनी डाइट में जैसे कि आप सफ़ेद चीज़ों का त्याग कर दें, जैसे कि नमक हो गया, मैदा हो गया, चीनी हो गया और चावल हो गया, ऐसी चीज़ों का त्याग कर दें। नमक की जगह आप सेंधा नमक यानी कि पिंक नमक का यूज करें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। और खाना खाने के पहले यदि आप सलाद ले लेते हैं तो ये आपके शुगर लेवल को बढ़ने नहीं देगा। जिन लोगों को डायबिटीज़ की समस्या है वो लोग तो खाना खाने के पहले सलाद ज़रूर खाएं, जिससे कि उनका शुगर लेवल खाना खाने के बाद एकदम से बढ़े नहीं। तो और ये हमारे पाचन को भी मजबूत बनाएगा। सीजन के जितने फल होते हैं, सब्जियां होती हैं, उनको कच्चा खाने की कोशिश करें, जो कि आपके मेटाबॉलिज्म को भी स्ट्रांग बनाएगा और जितने विटामिन मिनरल्स है आपको सब मिल सकते हैं उससे। जो लोग गुनगुना पानी पीते हैं सुबह के समय, उन लोगों को कब्ज की शिकायत कभी भी नहीं होती है। और जो लोग नींबू पानी पीते हैं वो भी दिन भर उनको विटामिन सी मिलता है, उनके बाल भी मजबूत होते हैं, मेटाबॉलिज्म भी मजबूत होता है, स्किन भी अच्छी रहती है और कब्ज जैसी समस्याएं भी नहीं होती हैं। तो गुनगुना पानी पिएं, सलाद खाएं और खाना खाने के पहले आपको पानी नहीं पीना है और खाना खाने के तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना है। खाना खाने के आधे घंटे पहले आप पानी पी लें और आधे घंटे बाद पानी पिएं। और खाना खाने के तुरंत बाद आपको बैठ नहीं जाना है, नहीं लेट भी नहीं जाना है, आपको थोड़ा सा चहलकदमी कर लेनी है। आप चाहे तो बाहर निकल के कर लें या आपके घर में ही छोटे मोटे काम होते हैं, जैसे कि लेडीज़ हैं उन्हें बर्तन खाली करना, रखना, ये सारी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, डाइनिंग से अपना सामान हटाना, <clears throat> जो भी छोटे मोटे होते काम हैं उनको आप निपटा लें। हैवी काम खाना खाने के बाद नहीं करने होते हैं, छोटे मोटे आप काम कर लें तो जिसके कारण की आपकी चहलकदमी भी हो जाएगी और आपके काम भी निपट जाएंगे। उसके बाद आप बिस्तर पे जाएं। तो तुरंत खाना खाने के बाद लेटना भी नहीं है और बैठना भी नहीं है। बहुत से लोग खाना खाने के बाद बैठ के टीवी घंटों देखते हैं, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि खाना खाने के तुरंत बाद यदि आप बैठ जाते हैं और पूरा ध्यान आप टीवी पे या मोबाइल पे फोकस कर देते हैं तो आपका जो है खाना वहीं रखा रहता है, डाइजेस्ट नहीं होता है, क्योंकि उसको पचने के लिए हमारे शरीर को, हमारे माइंड को भी रिलैक्स होना रहेगा, तभी हमारी जो क्रियाएं हैं अंदर जो खाना पचाने के लिए काम करती हैं वो ज़्यादा एक्टिव रहेंगी। जब हमारा माइंड कहीं बिजी रहेगा तो वो सुस्त रहेंगी, जो हमारी जेठाग्नि है वो भी सुस्त रहेगी। तो इस कारण जो है आपको तुरंत खाना खा के बैठना नहीं है, लेटना नहीं है, थोड़ी सी चहलकदमी करनी है, उसके बाद आपको लेटना है, तब देखेंगे कि आपका खाना कितने अच्छे से पच जाता है। तो आप ये छोटी-छोटी बातों को यदि अपनी लाइफस्टाइल में अपना लेते हैं और साथ में ये यौगिक श्वसन कर लेते हैं और हाथों का घर्षण कर लेते हैं, तो देखेंगे कि, कि आपका पूरा शरीर जो है स्वस्थ हो जाएगा, निरोग, बुढ़ापे में भी जवानी जैसा फील कर सकते हैं आप ये क्रियाएं करके। तो आप इसको करके स्वस्थ रहें, निरोग रहें। धन्यवाद।